हेलो फ्रेंड्स, सर्दियों का सीज़न अच्छे से चल रहा है, बहुत ठंडी ठंडी है, हवा चल रही है और इन ठंडियों में पकौड़े खाने तो बहुत ही मज़ा आएगा। तो मैं आ गई हूँ किचन में और ये देखिए मैंने मूंग दाल जो है उसको यहाँ पे पाँच से सात घंटे के लिए भिगो दिया था और मैं आपको दिखा रही हूँ अच्छी तरीके से ये मूंग दाल जो है भीग चुकी है। मैं तोड़ के दिखा रही हूँ तो आप देख सकते हैं कि अच्छी तरह से मूंग दाल भीग गई है। अब हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने मिक्सी का जार ले लिया है और ये देखिए मैंने कढ़ाई भी रख दी है बाजू में और तब तक हम यहाँ पे जो दाल है हमारी उसको हम यहाँ पे पीस लेंगे। तो ये देखिए मैंने थोड़ी थोड़ी करके मैंने दो से तीन बार जो मूंग दाल है उसको पीस लिया था और ये देखिए सारा पानी हमें निकाल देना है और पानी निकाल के ही हमें इसको ग्राइंड करना है। तो ये देखिए दोस्तों मैंने सारी दाल जो है आधी दाल उसको ग्राइंडिंग जार में ले लिया है और अभी देखिए सारा पानी निचोड़ के ही लेना है। अगर थोड़ा सा भी पानी रह गया तो हमारी जो भजिया है मतलब पकौड़ियाँ हैं जो वो अच्छी नहीं बनेगी। और यहाँ पे मैंने अदरक, मिर्ची और लहसुन जो है तीनों को साथ में ही कट कर लिया था और इसको आधा आधा करके हम जो जो दाल पीसेंगे दो तीन बार उसमें डालते जाएंगे। तो ये देखिए मैंने और थोड़ी सी मिर्ची, अदरक और लहसुन भी इसमें डाल दिया है और इसी के साथ ही इसी के साथ ही हमें इसको ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए हमें इसको पल्स मोड में इसको ग्राइंड करना है फ्रेंड्स, इस बात का आप ध्यान रखिए। हमें ज़्यादा पीसना नहीं है, हमें पल्स मोड पे ही इसको ग्राइंड करना है और इसको दरदरा पीसना है। तो आप देख सकते हैं मैं आपको नज़दीक से भी दिखाऊंगी कि हमें इसको दरदरा ही रहना है। अगर ज़्यादा पीस लेंगे तो हमारे जो पकौड़े हैं वो अच्छे नहीं बनेंगे। तो नज़दीक से मैं आपको दिखा रही हूँ, तो देखिए ऐसे कुछ दरदरा पीसना है तभी हमारे पकौड़े जो है क्रिस्पी बनेंगे और अच्छे बनेंगे। तो इसी तरीके से मैं यहाँ पे सारी दाल मिक्स मतलब मूंग दाल जो हमने भिगो के रखी थी सारी दाल को मैं यहाँ पे पीस लूँगी और दूसरे एक बड़े बर्तन में यहाँ पे मैं निकाल लूँगी। तो ये देखिए दोस्तों मेरी कुछ इस तरीके से इतनी दाल हमारी पीस चुकी है, मतलब एक बार में ये हमारी इतनी दाल पीस चुकी है। तो ये देखिए दोस्तों ऐसे ही सारी दालों को हमें दरदरा पीस लेना है और ऐसे ही मैं जो दूसरी जार है दूसरी बार भी ये मूंग दाल जो है उसको मैं यहाँ पे पीस लूँगी। तो ये देखिए मैंने दूसरी बार भी पीस लिया है और हमें हर बार पीसेंगे तो इस बात का ध्यान रखना है फ्रेंड्स कि दरदरा ही पीसना है।
और ये देखिए दोस्तों, अब हम यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप कुछ मूंग दाल जो है अखी भी डालेंगे मतलब क्रश करके नहीं डालेंगे। तो ये देखिए, अब हम इसमें डाल देंगे कटा हुआ धनिया। धनिया डालना ऑप्शनल है फ्रेंड्स, लेकिन धनिया का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा मूंग दाल की भजी में। और अब देखिए, हर धनिया डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और इस भजी में दोस्तों कोई भी मसाले ज़्यादा नहीं पड़ते हैं। तो अब देखिए, मैंने अच्छे से हिला लिया है। अब हम यहाँ पे डाल देते हैं नमक। नमक टेस्ट के अनुसार डाल दीजिएगा दोस्तों। मैंने यहाँ पे मूंग दाल ज़्यादा थी इसलिए दो चम्मच मैंने यहाँ पे नमक डाला है। और नमक डालने के बाद जो मूंग दाल है थोड़ा सा पानी छोड़ती है, इसलिए मैं आपको बोल रही थी फ्रेंड्स कि हमें जो है कम से कम पानी में मूंग दाल को पीस लेना है, बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं करना है मूंग दाल पीसने के टाइम। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैं चम्मच से इसको बहुत अच्छे से फेंट लेना है। आप देखेंगे इसका कलर टेक्सचर जो है थोड़ा सा लाइट होता जाएगा। तो ये देखिए, मैंने हाथ से भी अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है, तभी इसके अंदर जो बबलनेस आएगी, मतलब जो फ्लफीनेस आ जाएगी और उससे हमारी भजी जो है अच्छे से फूलने लगेगी। देखिए, अच्छे से हमें एक ही डायरेक्शन में फेंट लेना है। और ये देखिए दोस्तों, अच्छे से मैंने दाल को फेंट लिया है। अब यहाँ पे मैंने कढ़ाई को चढ़ा दिया है और अब हम जो ऑयल है, ऑयल को गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। और गर्म होने के बाद यहाँ पे सबसे पहले भजिया है तो मिर्ची तो होगी ही होगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने मिर्ची को भी यहाँ पे फ्राई कर लिया है। तो ये देखिए <coughs> मिर्ची को मैंने बीच में से कट किया है। बाकी फ्रेंड्स मिर्ची जो है वो उड़ेगी, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। और हमारा ऑयल जो है वो एकदम टेम्परेचर उसका है एकदम गर्म होना चाहिए फ्रेंड्स। स्टार्टिंग में जब हम डाल रहे हैं तब हमारा जो ऑयल का टेम्परेचर है वो गर्म होना चाहिए, मतलब भजी डालते ही एकदम से ऊपर आ जानी चाहिए, कुछ इस तरीके का हमारा होना चाहिए। तो ये देखिए सारी भजी को मैंने डाल दिया है। और भजी को डालने के बाद हमें फ्लेम जो है मीडियम कर देनी है। और आप देख सकते हैं कि भजी कितनी ही अच्छी दिख रही है। और ये फ्रेंड्स, इसमें को ना कोई सोडा डाला है हमने और ना ही कोई बेकिंग सोडा डाला है, ना इनो डाला है, कुछ भी नहीं डाला है। फिर भी हमारी भजी जो है अच्छे से फूलती है और क्रिस्पी भी होती है। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी जो भजी है गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। तो अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। तो हमारे यहाँ पे पकौड़े जो है मूंग दाल के वो बन के तैयार हो चुके हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं दोस्तों। मैंने सारे पकौड़ों को यहाँ पे निकाल लिया है और हमने जो तल के रखी थी जो मिर्ची, मतलब हरी मिर्ची, उसको हम भी इसको भी सर्व कर लेंगे। तो ये देखिए, ये भजी के साथ मिर्ची बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में और इसके साथ प्याज भी बहुत अच्छा लगता है। मतलब ये हमारे यहाँ पे गुजरात में प्याज, मतलब सब किसी भी जगह पे आप चाहोगे पकौड़े के साथ प्याज मिलेगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी भजी बन के तैयार है। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, शेयर करिए। Bye bye.